कल का रौस द्वीप आज नेताजी सुभाश शंदर बोस्टीप के नाम से जाना जाता है। के खिलाफ 1857 में बंदू के उठाई या फिर अपनी कलम से आजादी पाने की अनंत ज्वाला जगाई थी। उन हातों से अंग्रेजों ने अपने लिए सुख सोविधाओं के सभी सामान उपलब्द करवाए। हम जानते हैं कि हमारे इस स्वतंतरता सेनानियों के खोन पसीने से रची पसी है इसके मिल्टी। ब्रिती अविश्युद के दोरान जब जापानी सेना ने द्वीपों पर कबजा किया तो ब्रिटिश मुख्य आयुक्त के आवाज पर जापानी गैरिसन कमांडर का कबजा हो गया। यही वो समय था जब दिसंबर 1943 में इस द्वीप में आगमन हुआ एक ऐसे व्यक्तित्व का जिन्होंने भारती ये स्वतंतता संगराम को एक नई दिशा दिखा कर अपना कुशल ने तिर्द्व दिया। पराक्रम और अदम्य साहसे परिपूर और प्रोविजनल गवर्मन्ट अफ आजाद हिंद के सुप्रीम कमांडर नेताजी सुभाश चंदर बोस ने अंडमान तौरे के दौरान 29 से 31 दिसंबर 1943 को इसी द्वीप पे आवास किया था। और तब तीन दिनों तक कभी प्रिटिश मुख्य आयुक्त का आवास रहे बंगले के ऊपर भारतिय तिरंगा फैरा रहा था। यही वो समय था जब नेताजी सुभाश चंदर बोस ने 30 दिसंबर 1943 को पोड़ ब्लेर में तिरंगा फैरा कर इन द्वीपों को सबसे पहले आजाद होने का गौरव प्रदान किया था। आज माननिय प्रधान मंतरी जी के द्वारा यहां नेताजी सुभाश चंदर बोस समारक के निर्मान की खोशना हर देशवासी के लिए गौरव के बात है। इस समारक के जरिये जहां देश नेताजी को शद्धांजली अर्पित कर रहा है वहीं इस से यहां परियतन को भी बहुत बढ़ावा मिलेगा। साथ ही यहां के एतिहासिक धरोहर और विरासत को भी सनरक्षन मिलेगा। इस राष्ट्री असमारक में नेताजी के अनुकर्णिय जीवन और स्वतंतरता संग्राम में उनके अमूल ये योगदान पर आधारित म्यूजियम कम इंटरप्रेटेशन सेंटर, गाइड़ हेरिटेज ट्रेल, पोर्ट बलेर और इस द्वीब के बीच रोपवे, लेजर अ प्रधान मंत्री जी के मारगदर्शन में इस अमरित काल में नेताजी सुभाष चंद्रबोस की 126 वी जन्म वर्षकाट पर बनने जा रहा ये राष्ट्री असमारक इस द्वीब को विश्व के परियतन मान्चित्र में विशेश स्थान दिलाएगा